नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ANUNIVERSE22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Rat Tails और बकल्स नामक कास्टिंग डिफेक्ट के बारे में। ये casting defect moulding material defect के अंतर्गत आते हैं। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, Rat Tail मतलब कि एक ऐसा डिफेक्ट जो चूहे की पूंछ की तरह कास्टिंग के सरफेस पर आता है, उसे हम Rat Tail कहते हैं। जो Rat Tail और बकल्स नामक कास्टिंग डिफेक्ट हैं, ये कास्टिंग सरफेस पर तभी आते हैं जब हमारा जो मोल्टन मेटल होता है, जो मोल्ड कैविटी में हम डालते हैं, उसका जो पोरिंग टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण एक्सेसिव हीट होती है। तो उससे क्या होगा कि जो सैंड है वो एक्सपेंड कर जाता है। मतलब कि मोल्ड कैविटी की जो स्किन होती है उसका जब कंप्रेशन फेलियर होता है, कंप्रेशन फेलियर होता है हमारा जो मोल्टन मेटल है उसकी एक्सेसिव हीट के कारण, जिसके कारण जो सैंड होता है वो, अ, जो एक्सपेंड करेगा और जिससे मोल्ड की जो वॉल है वो बैकवर्ड वो मूव कर जाती हैं और जो कास्टिंग सरफेस होता है उस पर कुछ स्मॉल लाइंस बन जाती हैं। एक प्रकार से ये इरेगुलर लाइन होती है कास्टिंग के सरफेस पर। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं तो ये लाइनें आपको बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं। तो ये जो लाइंस हैं ये Rat Tails नामक कास्टिंग डिफेक्ट हमारा कहलाता है। जैसे अगर आप इस कास्टिंग सरफेस को देखें तो अलग से एक ये इरेगुलर लाइन बाहर आ गई है चूहे की पूंछ की तरह, तो ये Rat Tail नामक कास्टिंग डिफेक्ट होता है। ये एक प्रकार से क्रैक्स भी हो सकती हैं या फिर कोई इरेगुलर लाइन है जो कास्टिंग सरफेस पर आ सकती हैं। और जो Rat Tails होता है ये हमारा जो मोल्ड बॉटम का जो सरफेस होता है वहां पर ज्यादातर आता है। और जब Rat Tail नामक कास्टिंग डिफेक्ट बहुत ही ज्यादा सीवियर हो जाता है, उसका बहुत ज्यादा सीवियर फेलियर हो जाता है, तो उस डिफेक्ट को हम कहते हैं बकल्स। तो एक प्रकार से जो बकल्स होते हैं वो लॉन्ग होते हैं, सैलो होते हैं और वी डिप्रेशन आ जाती है हमारी फ्लैट कास्टिंग पे। अगर आप इस डायग्राम को देखें तो ये हमारा जो बकल्स डिफेक्ट कहलाता है। मतलब कि जब ज़्यादा Rat Tails हो जाते हैं तो वो बकल्स में तब्दील हो जाते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण ये डिफेक्ट कास्टिंग में आते हैं और कैसे इनको हम दुरुस्त कर सकते हैं। सबसे मेन कारण अगर हम बात करें वो होता है कि जो मोल्डिंग सैंड हम यूज करते हैं, अगर उसकी जो एक्सपेंशन प्रॉपर्टीज है वो पुअर है तब ये डिफेक्ट आ सकता है। दूसरा, मोल्डिंग सैंड की हॉट स्ट्रेंथ कम होने के कारण ये डिफेक्ट कास्टिंग में आ सकता है। या फिर जब हम पोरिंग करते हैं मोल्टन मेटल को, उसका पोरिंग टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है जिसके कारण एक्सेसिव हीट होती है और सैंड एक्सपेंड कर जाता है और जिससे मोल्ड कैविटी की वाल्स हैं वो बैकवर्ड मूव करती हैं, तो तब भी ये डिफेक्ट आ सकता है। या फिर पुअर मोल्ड डिजाइन हम यूज करें, उससे क्या होगा कि जो मोल्ड है उसकी जो हार्डनेस है वो बहुत ज़्यादा होती है और मेनली जो लार्ज और फ्लैट सेक्शन होते हैं उसमें Rat Tails आने की ज़्यादा संभावना रहती है। और इस डिफेक्ट को कैसे दुरुस्त कर सकते हैं? अगर हम कुछ कंबस्टिबल एडिटिव्स को सैंड में ऐड, ऐड कर दें तो इस डिफेक्ट को दूर किया जा सकता है, या फिर जो फेसिंग सैंड हम यूज़ करते हैं उसके इंग्रेडिएंट्स का अच्छी तरह से चुनाव किया जाए तब भी इसको ठीक कर सकते हैं। मोल्टन मेटल के पोरिंग टेम्परेचर को अगर हम कम रखें तब भी इस डिफेक्ट से निजात पाई जा सकती है, या फिर मोल्ड की हार्डनेस को कम करके भी हम इस डिफेक्ट को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Rat Tails और बकल्स नामक कास्टिंग डिफेक्ट के बारे में, जो मोल्डिंग मटेरियल डिफेक्ट के अंतर्गत आता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।